हेलो एवरीवन, नमस्कार आप सभी को, स्वागत है आप सभी का। देखिए आज फिर 10th science में नई यूनिट, नया चैप्टर और नया कंसेप्ट CARBON COMPOUNDS के बारे में हम बात करेंगे। वीडियो को प्लीज़ कंप्लीट पूरा देखिएगा, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए हम बात करते हैं CARBON COMPOUNDS की। देखिएगा वो कंपाउंड जिनमें कार्बन एसेंशियल तौर पे मिले, यानी कि ऐसे कंपाउंड जिनमें कार्बन मिले वो CARBON COMPOUNDS होंगे। फॉर एग्जांपल अगर हम कुछ एग्जांपल देखें CARBON COMPOUNDS के, तो जैसे सी ओ टू है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस आप सभी जानते हैं, इसमें भी कार्बन होगा। उसी तरीके से C H three C O O H, ये आप जानते हैं अच्छे से एक एसिटिक एसिड है, तो इसमें भी क्या होगा आपका कार्बन होगा। इसी तरीके से अगर हम और एग्जांपल दे लें, जैसे किसी अल्कोहल का एग्जांपल लें हम, तो जैसे हम यहाँ पे लिख दें C two H five O H, तो ये आपका हो जाएगा यहाँ पे इथेनॉल, तो इसके अंदर भी कार्बन है। मीन्स जितने भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, उन सभी में आपको कार्बन एसेंशियल तौर पे मिलेगा। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर काफ़ी सारे कंपाउंड कार्बन से मिलके बने होंगे, यानी कि जो कंपाउंड जिनके अंदर कार्बन एसेंशियल तौर पे हो वो आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होंगे, जिसमें आपके अल्केन, अल्कीन, अल्काइन ये सभी आ जाएँगे। अल्केन क्या है, अल्कीन क्या है और एल्काइन क्या है, इस चैप्टर में हम इन चीज़ों को यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये सारे के सारे आपके ऑर्गेनिकल कंपाउंड हैं, तो इनमें कार्बन एसेंशियल तौर पे आपको जितने भी ऑर्गेनिकल कंपाउंड होंगे उन सभी में आपको कार्बन देखने को मिलेगा। तो चलिए अब कार्बन के बारे में किस तरीके से कार्बन ये कंपाउंड बनाएगा उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि कार्बन किस तरीके से बॉन्डिंग बनाएगा, किस तरीके से कंपाउंड बनेगी। तो चलिए सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे, यहाँ पे कार्बन लिखेंगे। और आपको पता है कि कोई भी एलिमेंट के बारे में आपको स्टडी करनी हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि उस एलिमेंट का एटॉमिक नंबर क्या है। तो हमें पता है सभी को जो कार्बन का एटॉमिक नंबर है वो होगा हमारे पास आपका फोर, सॉरी सिक्स, कार्बन का एटॉमिक नंबर होगा सिक्स। तो अगर एटॉमिक नंबर सिक्स है तो एक बार हम जरा इसका स्ट्रक्चर बनाएँ। तो स्ट्रक्चर कैसे बनेगा देखिएगा, स्ट्रक्चर ऑफ कार्बन, कार्बन को एक बार आपको बना के दिखाएँगे। तो देखिएगा ये कार्बन का न्यूक्लियस होगा और ये कार्बन का यहाँ पे फर्स्ट सेल होगा और ये कार्बन का आपका सेकंड सेल होगा। नाइन्थ क्लास में आपने ये सारी चीज़ें पढ़ी है अच्छे से। तो देखिएगा अगर छः एटॉमिक नंबर है तो हम जानते हैं जो कार्बन का फर्स्ट सेल होगा यहाँ पे, आप सभी जानते हैं जो कार्बन का फर्स्ट सेल होगा उसमें कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, उसमें दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं।
कार्बन का फ़र्स्ट सेल में दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। किसी भी एलिमेंट का हो, कार्बन कार्बन का नहीं, जितने भी एलिमेंट हैं सभी के फ़र्स्ट सेल में दो इलेक्ट्रॉन होंगे। इसी तरीके से जो सेकंड सेल होगा किसी भी एलिमेंट का, उसके अंदर मैक्सिमम आठ इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं। लेकिन अगर मैं यहाँ पे देखूँ कार्बन का एटॉमिक नंबर कितना है, छः है, आप देख रहे हैं छः नंबर है एटॉमिक नंबर। तो इसके अंदर मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन जो एटॉमिक नंबर होगा किसी भी एलिमेंट का, उतने मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। तो इसका एटॉमिक नंबर छः है, तो कार्बन के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? डेफिनेटली छः इलेक्ट्रॉन होंगे। तो पहले सेल में दो इलेक्ट्रॉन आ गए, तो दूसरे सेल में कितने बचे? चार ही तो बचे। तो दूसरे सेल में चार इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे प्रेजेंट होंगे। आप लिख लेना कि पहले सेल में दो होंगे, दूसरे में आठ आ सकते हैं, लेकिन कार्बन के अंदर छः है एटॉमिक नंबर, तो छः इलेक्ट्रॉन ही हो सकते हैं। तो इसका मतलब पहले सेल में दो इलेक्ट्रॉन आएँगे तो दूसरे सेल में चार इलेक्ट्रॉन बचेंगे, और ये जो चार इलेक्ट्रॉन बचेंगे इन्हीं को हम बोलते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन। जो आउटर सेल में जो भी इलेक्ट्रॉन होंगे उनको बोला जाता है वैलेंस इलेक्ट्रॉन। तो कार्बन के अंदर चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे, और जितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे उसी के हिसाब से उस कंपाउंड के अंदर बॉन्डिंग होगी। बॉन्डिंग का मतलब किस तरीके से वो दूसरे एलिमेंट के साथ अपने आप को कंबाइन करेगा, उसके बारे में भी अभी देखेंगे थोड़ी देर में। तो चलिए एक बार ये कार्बन का स्ट्रक्चर बनाया, इस स्ट्रक्चर में एक बार हम इलेक्ट्रॉन को फिल कर लेते हैं। तो देखिए पहले सेल में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, दो, तो दो इलेक्ट्रॉन मैंने यहाँ पे इस तरीके से रख दिए कार्बन के अंदर। पहले सेल में आ गए ये, ये न्यूक्लियस था, न्यूक्लियस के बाद फर्स्ट सेल, ये सेकंड सेल। अब सेकंड सेल में बोलिए कितने आ सकते हैं, वैसे तो आठ इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, लेकिन यहाँ पे प्रेजेंट कितने हैं, चार। तो चार इलेक्ट्रॉन को हम ये जो डॉट हैं, जो ये जीरो की तरीके से लिख रहे हैं, ये इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट करता हूँ मैं। तो ये स्ट्रक्चर होगा हमारा कार्बन का, ये कार्बन का न्यूक्लियस, ये कार्बन का फर्स्ट सेल दो इलेक्ट्रॉन, कार्बन का सेकंड सेल चार इलेक्ट्रॉन। इसका मतलब ये हुआ कि जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे ये बॉन्डिंग के अंदर पार्टिसिपेट आपके करेंगे। तो अब हमने ध्यान देना होगा कि कार्बन के पास चार इलेक्ट्रॉन है वैलेंस सेल में। तो मैंने आपको बताया था, अगर आपको ध्यान हो तो ओक्टेट रूल है एक तो हमारे पास, या तो कोई एलिमेंट ओक्टेट रूल को कंप्लीट कर ले, ओक्टेट, या तो ओक्टेट रूल को कंप्लीट कर ले, या फिर डुप्लेट रूल को कंप्लीट कर ले। ओक्टेट का मतलब या तो उसके वैलेंस सेल में कितने हो जाएं, हम यहाँ पे लिख देंगे वैलेंस सेल में या तो आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएं तो उस एलिमेंट का ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा। डुप्लेट में क्या होगा कि वैलेंस सेल में दो इलेक्ट्रॉन रह जाएं, तो या तो ऑक्टेट कंप्लीट हो या डुप्लेट कंप्लीट हो, तो एलिमेंट क्या होगा, स्टेबल स्टेट में आएगा। अब जरा आप यहाँ पे विचार कीजिए, एक बार विचार कीजिए कार्बन का अगर ऑक्टेट कंप्लीट करना है तो इसको चार इलेक्ट्रॉन एक्सटर्नली गेन करने पड़ेंगे। अब इसके पास चार इलेक्ट्रॉन है, अगर चार इलेक्ट्रॉन कार्बन को और मिल जाएं, लिखिएगा यहाँ पे सिचुएशन ये बनेगी, इफ़ पहली सिचुएशन है, if carbon gain four electron, तो चार इसके बैलेंस में पहले से, ये चार इसको कहीं से मिल जाएं तो इसका क्या हो जाएगा, ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा, इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो सकता है। पहली सिचुएशन है ये। दूसरी सिचुएशन क्या है, if carbon loss four electron, ये जो वैलेंस में है ये चारों के चारे अपने किसी एलिमेंट को डोनेट कर दे, डोनेट कर दे तो कितने बचेंगे, दो बचेंगे, तो इसका क्या हो जाएगा, डुप्लेट कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि दो सिचुएशन है, चार गेन कर ले तो ऑक्टेट कंप्लीट होगा, चार लूज कर दे तो डुप्लेट कंप्लीट होगा। इन रियलिटी अब होगा क्या इन दोनों सिचुएशंस में, एक्चुअली में कार्बन यहाँ पे कोवेलेंट बॉन्डिंग बनाता है। यानी कि अगर आप देखें तो कार्बन को कुछ इस तरीके से आप शो करते हैं इस स्ट्रक्चर को, ये रहा आपका कार्बन और ये रहे कार्बन के चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन। तो एक्चुअली में होगा क्या कि कार्बन कोवेलेंट बॉन्ड बनाएगा, यानी कि अपने इलेक्ट्रॉन को दूसरे एलिमेंट के साथ शेयर करेगा। कार्बन दूसरे एलिमेंट के साथ अपने इलेक्ट्रॉन को शेयर करेगा। चार इसके पास और हैं, ऐसा एलिमेंट को इसके साथ आ जाएगा जिसके पास चार होंगे और वैसे कोवेलेंट बॉन्ड बना लेगा, यानी कि ये बनाएगा यहाँ पे कोवेलेंट बॉन्ड। तो बॉन्डिंग होगी CARBON COMPOUNDS में covalent, covalent bonding. Covalent bonding का मतलब शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। एक तो ट्रांसफ़र ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा, अगर इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र हो तो वहाँ पे आयनिक बॉन्डिंग बनेगी, लेकिन अगर शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन हो तो वहाँ पे कोवेलेंट बॉन्डिंग। तो ये बेसिक सा हमने आपको बताया कि कार्बन किस तरीके से कोवेलेंट बॉन्डिंग बनाएगा, कैसे वो दूसरे एलिमेंट के साथ कंबाइन करेगा। I hope student आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। आने वाले टाइम में और इम्पोर्टेंट वीडियोज़ इस कंसेप्ट के ऊपर आपके लिए लेके आएंगे। काफ़ी लेंथी चैप्टर है, इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ध्यान से आप इसको समझिएगा। तो हमारे साथ बने रहें, हमारा सहयोग करते रहें, चैनल को सब्सक्राइब करते रहें और अपनी क्यूरीज को आप कमेंट सेक्शन में हमें बताते रहें। तो इसी बात के साथ students, thanks for watching, good bye.